नमस्ते और वेलकम अगें टू माई चैनल आज जो सॉंग में आप लोगों को सिखाने चाहरे हैं वो है लिखे जो ख़त तुझे अगें song already uploaded है मेरे चैनल पे, full song play किया हुए मैंने लेकिन अभी मैं आप लोगों को केवल अंत्रा सिखाऊंगी दो तरीके से तो शुरू करते हैं पहला चैनल तरीका है दो स्ट्रिंग यूज होंगी E and B और यह easy भी है यह वाला तरीका easy है जो दूसरा तरीका में बताऊंगी उसके comparison में तो शुरू करते हैं बहुत easy song है शुरू करेंगे E8 से ली खे जो एट खे आएगा E7 पे जो आएगा E5 पे ली खे जो खत अगेन आज आएगा E7 पे तो इस तरह से खत ली खे जो खत तुझे तुझे का तू आएगा E3 पे और जे आएगा E5 पे ऐसे play कर सकते हैं या फिर इसको slide भी कर सकते है slide पे थोड़ा better sound करता है second line भी same ही है then हजारो हजारो का हजारो तीनो तीन अलग अलग notes है हजारो E5 E3 E1 E5 E3 E1 हजारो अब रंग जो है रंग का रा E1 और गा जो है वो E3 पे हजारो रंग हजारो रंग गा आजाएगा E3 पे के के आएगा आपका E1 पे हजारो रंग के नजारे अगे नजारे तीनो तीन अलग अलग notes है E1 नजा जो है E ओपन रे B3 पे उपर वाली string पे चले जाएगे रे में नजारे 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 बन बन पूरा आएगा B1 पे बन गए ग ये इवन ग ये पे इओपन ग ये बन ग ये बन जहाँ पे है जस्ट उसके नीचे चले जाएगे ग ये तो पूरा song मैं slow में प्ले करके दिखाती हूं तो ये था इसका मुखडा आप शुरू करते हैं दूसरा तरीका दूसरा जो तरीका है उसमें E string छोड़ देंगे उपर की तीनों string ले लेंगे यानि कि B, G and D B, G, D पे आएगा ये शुरू करते हैं लिखे जो खट सेम है जैसा जो E string पे जो notes आएथे सेम वही B पे आएएगे E पे हमारे A जो आए थे ऐसा आए था सेम वही उपर बजाना है एक string उपर B पे लिखे जो खट अब तुझे में एक string पीछे चले जाएंगे हम तुझे का G7 तू और जे जो है B5 पे तू जे तू जे जो तेरी याद में सेम लाइन वही फिर देन हजारू हा जा रो B5 G7 G5 हा B5 पे जा G7 पे रो G5 पे हा जा रो हा जा रो रंग रंग G4 G7 रंग रा जो है वो G4 पे और ग जो है G7 पे रंग के G5 रंग के रंग के नजारे नजारे G5 G4 D पे आ जाएंगे एक श्ट्रिंग ऊपर रे ना जो है G5 पे जा जो है G4 पे रे जो है D7 पे नजारे बन D5 बन गए G5 जफ्ट उसके नीचे D5 के नीचे ग ये G4 पे आके ये गाना मुखडा जो है इसका खतम होग बन गए बन D5 गए का गए G5 और ये जो है G4 बन गए तो ये था इसका मुखडा ओफुली आप लोगों को पसंद आएगा ये वीडियो आप प्ले कर पाएंगे दोनों में से जो भी तरीका आप लोगों को सही लगे किसी भी तरीके से प्ले कर सकते हैं दोनों तरीके सही है तो थैंक यू फॉर वाचिंग माई वीडियो एंड प्लीज लेट मी नो अगर मेरी वीडियो आपको यूसुल लग रही है है हेलफुल लग रही है के नहीं अगर आप यह मेरा वीडियो फ़स्ट तरीक रहे है तो प्लीज अपनी सब्सक्रिप्शल निस्ट में एक और सब्सक्राइबर को ड़ीजिये मिरा लिचैनल अब सब्सक्राइब कर लीजिये एक और चैनल को